नमस्कार दोस्तों, बहुत साथ आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी जानकारी देने वाले हैं जो आपके आज ही नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी भर काम आने वाली है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको प्रधानमंत्री की एक ऐसी स्कीम के बारे में बताएंगे जिसके अंदर आप हर महीने तीन हज़ार रुपये आपको मिला करेंगे। दोस्तों ये जानकारी आप सभी लोगों के लिए ज़रूरी है, तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कौन सी वो स्कीम है जिसके अंदर आप हर महीने तीन हज़ार रुपये आपको मिलते रहेंगे ज़िंदगी भर के लिए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि किस तरह से आप इस योजना के अंदर हर महीने तीन हज़ार रुपये का लाभ ले पाएंगे ज़िंदगी भर। क्या इस योजना के अंदर आपकी योग्यता होनी चाहिए, किन लोगों को इसका लाभ मिलेगा, किस तरह से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आप जाइए गूगल ब्राउज़र पर और यहाँ पर आप लिख दीजिए Maandhan dot in, Maandhan dot in आपको यहाँ पर लिख लेना है। दोस्तों ये प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं और इस स्कीम के अंदर आप ज़िंदगी भर आपको तीन हज़ार रुपये हर महीने आपको पेंशन मिला करेगी और यहाँ पर आपको कोई बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करना होगा। तो चलिए हमने यहाँ पर लिख दिया है मानधन डॉट इन। अब देखिए यहाँ पर आपको पहले नंबर पर ये ऑप्शन मिल रहा होगा प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। अब दोस्तों इस योजना के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और इसके अंदर हम आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, मतलब आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए, किस तरह से आप इसको लाभ मिलेगा, क्या इसके अंदर आपको जमा करना पड़ेगा, सारी जानकारी हम आपको यहाँ पर देंगे। आप खुद भी यहाँ पर देख सकते हैं जिस तरह मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी जो आपकी योग्यता होनी चाहिए उसके लिए आपका सिर्फ एक छोटे फार्मर होना बहुत ज़रूरी। बस एक छोटा फार्मर अगर आप हैं, यानी कि अगर आपके पास दो हेक्टेयर की ज़मीन है तो आप इसके अंदर आवेदन कर पाएंगे, अगर उससे ज़्यादा है तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़, आपकी उम्र होनी चाहिए अट्ठारह से चालीस साल। अट्ठारह से चालीस साल अगर आपकी उम्र है तो आप इस योजना के अंदर आवेदन कर पाएंगे। लेकिन मान लीजिए आपकी उम्र अट्ठारह से चालीस साल नहीं है तो आप अपने किसी भी परिवार के नाम पर इस योजना को भी ले सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद देखिए इसके जो लाभ हैं वो आप इसमें देख सकते हैं। आपको हर महीने तीन हज़ार रुपये की पेंशन मिला करेगी। और पेंशन कब मिलती है दोस्तों, आपको पता है जब हम साठ साल के हो जाते हैं उसके बाद हमारी पेंशन चालू होती है। दोस्तों इस योजना का जो खास बात वो ये है कि जितने पैसे हम यहाँ पर जमा करेंगे उतने ही पैसे हमें सरकार भी जमा करेगी हमारे अकाउंट में और उसके बाद हमारी पेंशन बन जाएगी। लेकिन हमें कोई इसमें हज़ार दो हज़ार रुपये जमा नहीं करने। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आप बिल्कुल ठीक से समझ जाएंगे। अब इसके अंदर देखिए आप थोड़ा हम नीचे जाते हैं और यहाँ पर डिटेल्स के ऊपर हम यहाँ क्लिक करते हैं, ठीक है। और ये डिटेल्स के ऊपर मैंने क्लिक किया, आप खुद भी इसको करके देखिए एक बार, आप यहाँ पर सारी चीज़ समझ जाएंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा फीचर्स का, यानी कि ये प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है क्या, यहाँ पर आपको ये बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर इसके अंदर इसका उद्देश्य बताया गया है कि इस योजना को लाने का आखिर कारण क्या है। तो दोस्तों जो स्मॉल जो फार्मर्स होते थे, छोटे किसान जो थे, जिनके पास दो हेक्टेयर से भी कम ज़मीन होती है, उनको पेंशन बांधने के लिए एक स्कीम लाई गई है, जिसको हम प्रधानमंत्री किसान Maandhan Yojana का नाम दे रहे हैं। और उसके साथ साथ ही इसका जो की बेनिफिट है, यानी कि बेनिफिट जो है वो ये कि मान लीजिए अगर जिन्होंने भी ये पेंशन स्कीम चालू करी है, अगर उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनकी 50 परसेंट जो पेंशन होगी वो उनके नॉमिनी को ज़िंदगी भर तक मिलती रहेगी। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं बता दूं, जितनी कम उम्र में आप इसके अंदर आवेदन करेंगे उतने ही कम पैसे आपको यहाँ जमा करने पड़ेंगे। जैसे कि ये आपको दिख रहा है एक मंथली कंट्रीब्यूशन, यानी कि हर महीने क्या जमा करना पड़ेगा और किस तरह से हमें यहाँ पर लाभ मिलेगा। अब यहाँ ये जान लीजिए, अगर आपकी उम्र देखिए 18 साल है तो यहाँ पर जो 60 साल के बाद तो आपकी पेंशन चालू होगी, ठीक है। यहाँ पर आपको हर महीने पचपन रुपये जमा करने, सिर्फ पचपन रुपये। दोस्तों पचपन रुपये तो कोई भी गुटखा खाकर भी थूक देता है। तो पचपन रुपये आपको जमा करने हैं और पचपन रुपये ही सरकार आपके अकाउंट में जमा करेगी उतने ही, ठीक है। यानी कि आपके जो टोटल महीने में जो जमा होंगे वो एक सौ दस रुपये जमा होंगे। और साठ साल की उम्र जब आपकी हो जाएगी तब आपकी पेंशन जो है तीन हज़ार रुपये हर महीने की चालू हो जाएगी। तो दोस्तों देखिए, पचपन रुपये सिर्फ जमा करते चलेंगे तो भी आपको तीन हज़ार रुपये मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर उम्र की बात है। अब वही उम्र मान लीजिए आप अगर आपकी हो जाती है यहाँ पर उनतालीस या चालीस साल अगर आपकी उम्र है, तो यहाँ पर आपको मान लीजिए चालीस साल अगर आपकी एज है इस टाइम, तो साठ साल के बाद आपकी पेंशन चालू होगी। वहाँ पर आपको जमा करने हैं दो सौ रुपये हर महीने। तो दो सौ रुपये भी बहुत ही मामूली सी रकम है। दो सौ रुपये ही गवर्नमेंट आपकी जमा करेगी आपके अकाउंट में, और उसके साथ ही चार सौ रुपये आपके हर महीने जमा हुआ करेंगे, ठीक है। दो सौ रुपये आपके, दो सौ रुपये सरकार जो आपके लिए जमा कर रही है वो। और उसके बाद साठ साल की उम्र जब आपकी हो जाएगी तो हर महीने आपको तीन हज़ार रुपये की पेंशन बांध दी जाएगी। और मान लीजिए जिन पेंशन धारक को कुछ हो भी जाता है तो उनके नॉमिनी को 50 परसेंट पेंशन जो है वो लगातार उनकी जीवन यापन के लिए मिलते रहेंगे। अब बात करते हैं कि इसमें आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, how to apply का यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको नीचे पूरी क्लियर आपको चीज़ें मिल जाएगी कि आपको किस तरह से अप्लाई करना है। तो इसके लिए आपको जो आपके नज़दीकी जो सी एस सी सेंटर जो होते हैं, जैसे कि जो आपके आसपास जो फॉर्म भरने का काम करते हैं, आपको उनके पास जाना है। तो आपको वहाँ पर जाकर इसको अप्लाई करने के बारे में आपको कहना है। वहाँ पर आपके लिए दो डॉक्यूमेंट आपके पास होने ज़रूरी हैं, पहला आधार कार्ड और दूसरा आपका सेविंग बैंक अकाउंट, जैसे कि जनधन अकाउंट भी हो सकता है या कोई दूसरा आपका अकाउंट है तो वो भी चल जाएगा। तो आधार कार्ड और आपका जो एक अकाउंट नंबर है वो आपके पास होना चाहिए। उसके आप चेकबुक ले जाइए या पासबुक ले जाइए, ठीक है। उसके बाद जब आप वहाँ पर जाएंगे तो उनसे जब आप कहेंगे कि हमें ये फॉर्म भरना है तो वो आपका यहाँ पर अप्लाई करवा देंगे। और अप्लाई करने के बाद आपका सारी रजिस्ट्रेशन, सारी डिटेल्स वो वहाँ पर फॉर्म आपका भर देंगे। भरने के बाद आपका एक नंबर इशू कर दिया जाएगा और वहाँ पर आपको पहला ही पहली जो पेमेंट है वो आपको वहीं पर देनी पड़ेगी। जो भी आपकी पचास साठ रुपये या दो सौ रुपये जो भी आपकी पहली पेमेंट है वो आपको वहीं जमा करनी पड़ेगी। और उसके बाद आप चाहें तो आप अपने अकाउंट से डायरेक्ट कटवा सकते हैं पैसे।
तो इस तरह से आप बहुत ही सिंपल तरीके से अपने नज़दीकी किसी भी जो फॉर्म भरने वाले हैं उनके पास जाकर इस स्कीम को अप्लाई कर सकते हैं। कोई फेक स्कीम नहीं है, सरकार की तरफ से ये स्कीम लागू की गई है। तो इसमें आप हर महीने तीन हज़ार रुपये की पेंशन ले पाएंगे ज़िंदगी भर तक के लिए। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।